शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। आषाढ़ी एकादशी के पर्व पर धापेवाड़ा में सुबह चार बजे से ही भीड़ उमड़ जाती थी, लेकिन यात्रा पर पाबंदी लगाने की वजह से आज धापेवाड़ा का मंदिर खाली दिखाई दिया। परिसर में कोई भी नहीं दिखाई दिया। सावनेर के उपविभागीय पुलिस अधिकारी अशोक सरबलकर के नेतृत्व में सावनेर पुलिस निरीक्षक अशोक कोहली ने तगड़ा बंदोबस्त लगाया था। मंदिर की ओर जाने वाले सभी रास्ते सील कर दिए थे। धापेवाड़ा में धारा 144 लागू होने से स्थानिक प्रशासन की ओर से सभी पुलिस को सहयोग मिलता दिखाई दे रहा है। मंदिर ट्रस्ट ने भी सभी लोगों से मंदिर में न आने की अपील की है। विदर्भ का पंढरपुर धापेवाड़ा में आषाढ़ी एकादशी व आषाढ़ी पूर्णिमा की प्रतिपदा को यात्रा रहती है, जिसमें वारकरी संप्रदाय के लाखों भक्त यहां दाखिल होते हैं। उस संदर्भ में कुछ दिन पूर्व उपविभागीय अधिकारी सावनेर अतुल मेहत्रे की अध्यक्षता में तहसील कार्यालय में सभा आयोजित की गई। सभा में उपविभागीय पुलिस अधिकारी अशोक सरबलकर, तहसीलदार सुजाता गावंडे, सावनेर के पुलिस निरीक्षक अशोक कोहली, धापेवाड़ा के सरपंच सुरेश डोंगरे, विट्ठल रुक्मिणी देवस्थान ट्रस्ट धापेवाड़ा के सचिव आदित्य पवार आदि उपस्थित थे। सरपंच सुरेश डोंगरे ने भी आदेश दिए हैं कि धापेवाड़ा में किसी के घर में मेहमान नहीं आए, इसीलिए ध्यान रखें, अगर किसी के घर मेहमान दिखे तो कार्रवाई की जाएगी, सीधे एफआईआर दर्ज होगा। खासकर धापेवाड़ा वासियों ने यात्रा के दिनों में घर पर ही सुरक्षित रहे। यदि कोई मंदिर परिसर की ओर जाते देखा गया तो उस पर कार्रवाई होगी। यदि देवस्थान ट्रस्ट किसी वीआईपी के हाथों मंदिर में महापूजा करवाना चाहते हैं तो उसके लिए महाराष्ट्र शासन की मंत्रालय से मंजूरी लेना आवश्यक होगा। धापेवाड़ा में जो भी पालकी दिंडिया आती है उन्हें पहले ही पालकी व दिंडी नहीं लाने को कहा गया है। किसी भी सूरत में यात्रा नहीं होगी तथा विट्ठल रुक्मिणी का दर्शन करने आने वाले भक्तों से अपील की है कि इस वर्ष धापेवाड़ा में यात्रा नहीं होगी, इसलिए आप जहां है वहीं रहे, यात्रा में आने की कोशिश ना करें। INBCN News के लिए धापेवाड़ा से योगेश कोरडे की रिपोर्ट।